टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच तीन वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला पुणे के महाराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन के स्टेडियम में जारी है। वहीं इंग्लैंड ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। भारतीय टीम ने सैंतीस रन पर अपना दूसरा विकेट गंवा दिया। फिलहाल कप्तान विराट कोहली और लोकेश राहुल क्रीज पर मौजूद हैं। वहीं टीम इंडिया के ओपनर शिखर धवन सत्रह बॉल पर सिर्फ चार रन बनाकर पवेलियन लौट गए। वहीं तेज गेंदबाज रिस टोपले की बॉल पर बेन स्टोक्स ने उनका कैच लपका। वहीं भारतीय टीम को सैंतीस रन पर दूसरा झटका लगा जब टीम इंडिया के ओपनर रोहित शर्मा पच्चीस रन बनाकर आउट हुए। तेज गेंदबाज सैम करन की बॉल पर आदिल रशीद ने उनका शानदार कैच लिया। वहीं आपको बता दें कि इंग्लिश ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने मैच के दौरान बॉल पर थूक लगाया। यह वाक्य भारतीय पारी के दौरान चौथे ओवर की दूसरी बॉल के बाद हुआ। ओवर पेसर रिस टोपले का था। एम्पायर ने स्टोक को वार्निंग दी और बॉल को सैनिटाइज कर फिर से खेल को शुरू किया। वहीं आपको बता दें कि इंग्लैंड ने प्लेइंग इलेवन में तीन बड़े बदलाव किए हैं। कप्तान और morgan और सैम बिलिंग्स चोटिल हैं, इनकी जगह लियम लिविंगस्टोन और डेविड malan को मौका मिला है। वहीं तेज गेंदबाज मार्क वुड की जगह रिस टोपले को शामिल किया गया है। वहीं इंग्लिशी बल्लेबाज लिविंगस्टोन का ये डेब्यू वनडे है। अब तक उन्होंने सिर्फ दो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेले हैं। हालांकि टेस्ट में भी उनको मौका नहीं मिला था। वहीं कप्तान विराट कोहली ने प्लेइंग इलेवन में एक बड़ा बदलाव किया है। चोटिल श्रेयस अय्यर को आराम दिया गया, उनकी जगह rishabh pant को मौका मिला है। L D news room की रिपोर्ट।